Theme 5, Through the Eyes of Traveler का 4th Part, Making Sense of an Alien World, Albiruni and the Sanskritic Tradition इसमें हम पढ़ेंगे कि बहुत सारे ट्रावलर्स जो इंडिया में आएं, उन्होंने इंडिया के कल्चर को समझा और सासत में इसे अपने कंटरी के साथ कंपेर किया लेकिन जब वो यह काम कर रहे थे तो उनकी जिन्दगी में कुछ barriers आए जिसके बारे में उन्होंने डिसकस किया है barriers का meaning यहां पर है कि जब वो यहां इंडिया की culture को समझ रहे थे तो उनकी उसके लिए उनकी बीच में एक रुकावट आई वो रुकावट क्या थी तो पहला रुकावट जो था वो था यहां का language दूसरा सबसे बड़ी रुकावट जो बनी हो यहां की religious belief and practices है religious belief and practices इसलिए क्योंकि यहां इंडिया की जो religion है वो अल्भिरूनी की जो religion जो उसने अपने countries में देखे थे उससे totally different थे और practices भी किस तरीके से पूजा जाता है वो totally different उसने पाया है इंडिया वो थार्ट बरियर की जो बात किया है उन्होंने कहा है कि यहां के जो लोग है वो बहुत ही reserve है वो अपने life अपने जो knowledge है उसे दूसरों के साथ share नहीं करना चाते यह तीन बरियर की उन्होंने बात किया और इसके बाद उन्होंने यह भी बताया कि वो totally जो है इसी वज़ह से इन तीनों reasons की वज़ह से वो totally dependent थे ब्राह्मन's book पे work of Brahmanas कौन-कौन से बुक्स लाइक वेदास पुरान्स भगवत कीता और work of Patanjali मनुस्पृति वो इन बुक्स की थू इंडिया को समझने की कोशिश कर रहे थे और उन्होंने किया भी तो यह बरियर्स थे और finally इन बुक्स की थू उन्होंने इंड इंडिया के कास सिस्टम को बहुत अच्छे तरीके से डिस्क्राइब किया है उन्होंने ऐसा काया है कि सिर्फ इंडिया में ही कास सिस्टम नहीं होता था इंशिंट पर्शय के एक्जामपल देखर रहे वहां पे जो जो काटेगरिया उसे फोर पार्ट में डिवाइट किया उन दॉकर से तरीके से जिवाइट और पर्शय का कंटरी रहें से किया उन्होंने इसका कमप्यर अपने कंटरी से हिया मतलब इस्लामिक से इलिजिंस से किया और कहा कि Islam में जो सभी को equal माना जाता है सभी एक समान है और इस तरीके से कोई भी categorize में social categories नहीं है Islam में उन्होंने books पढ़ी थी उसी text को Brahmanical text पढ़ने के बाद ही उन्होंने इन सब चीजों के बारे में knowledge पाया था तो उन्होंने सभी जो भी चीज़े उसमें लिखी थी Brahman text में उसको accept किया उन्होंने कास सिस्टम को बहुत अच्छे तरीके से accept किया बट उनका कहना था कि जो notion of pollution है मतलब impurity की बात की गई है जो Brahman text में कि जो एक बार impure हो गया जो एक बड़ अपवित्र हो गया तो वो फिर से अपवित्र नहीं हो सकता इसका उन्होंने खंडन किया उनका कहना था कि जिस तरीके से सूरज जो है सन जो है वो हवा को शुद्ध कर देता है जिस तरीके से पानी में नमक भगवान ने डाला है समुद्र के पानी में सो डैट की वहाँ पे impurities जो है वो clear हो सके और वो pure हो सके उस तरीके से कोई भी इंसान अपवित्र होने के बाद ऐसा नहीं है कि वो पवित्र नहीं हो सकता वो पवित्र हो सकता है अलविरूनी ने कास्टिजम को तो एक्सेप्ट किया था अलविरूनी ने लेकिन उन्होंने नोशन अफ पॉल्यूशन को एक्सेप्ट नहीं किया उनका कहना था कि यह प्यॉरटी की जो बात है यह सच है और इस चीज को जो लॉफ नेचर है उसे हमें समझना चाहिए और यह सारी चीजे जो उन्होंने की पढ़ी थी वो उनके संस्क्रिट टेक्स से रिलेट करता था तो इससे हमें समझ में आता है कि अलविरूनी ने बहुत ही डीपले इंडिया के कास्सिस्टम को समझा और इसके उपर स्टड़ी की और एक तरफ तो यहां के जो इंडिया के जो सोसाइटी जो कल्चर था उसको उन्होंने प्रेजेंट किया और साथ-साथ में उसको कम्पेर भी किया अपने इस्लामी ट्रीशन के साथ और जहां उन्हें गलत लगा वहाँ पे उन्होंने उसका खंडन भी किया और अपनी तरफ से उस चीज़ पर व्यूज भी दिये लाइक उन्होंने नोशन और पॉलिशन को एक्सेप्ट नहीं किया थैंक्यू बच्चू